नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Constance mind में। मैं हूं दीपक और आज की ये वीडियो जो है वो तीसरी वीडियो है Environment के ऊपर। आज का टॉपिक रहने वाला है Climate and Atmospheric temperature, जिस पर हम विस्तार पूर्वक बहुत ही डिटेल से आपको समझाते हुए इसका वर्णन करेंगे। और आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी पीछे की दो वीडियो नहीं देखी हैं तो उसको देखें और तभी आपको ये चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो ये सारी वीडियो जो आपको कराई जा रही हैं ये सभी कॉम्पिटिटिव Exams तथा Ugc NET, यहाँ तक कि जो SSC CGLs के एग्ज़ाम होते हैं तथा यूपीएससी के जो Exams होते हैं, जितने भी एग्ज़ाम होते हैं जिसमें Environment के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सभी के लिहाज से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस रखें तथा अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिससे कि और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ पाएँ। तो बढ़ते हैं, टॉपिक आज का बताते हैं आपको। कल के टॉपिक में हमने इकोसिस्टम तक क्लियर कर लिया था और यहाँ पर जो डिटेल में सारी चीज़ें बताई थी आगे वही काम आएंगी। तो आज का जो टॉपिक है यहाँ से शुरू होता है। सबसे पहले Climate। Climate क्या होता है? तो एक Climate में मौसम होता है तथा दूसरा जलवायु होता है। मौसम तथा जलवायु को कभी-कभी लोग एक जैसा समझते हैं, लेकिन इस, लेकिन इसमें थोड़ा सा अंतर होता है, ये एक नहीं होते हैं। मौसम क्या होता है? मौसम होता है कि एक नियत स्थान पे, मतलब एक तय स्थान तथा समय पर वायुमंडल की जो कुछ समय की लक्षण होते हैं, मतलब जैसे जैसे क्षणिक लक्षण होते हैं, जैसे कि तापमान, दाब, आर्द्रता, आर्द्रता मतलब नमी, वर्षा, सौर प्रकाश मतलब सूर्य का प्रकाश, बादल तथा वायु, इन सभी को क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। मतलब एक नियत स्थान तथा समय पर वायुमंडल के क्षणिक लक्षण जैसे तापमान, दाब, आर्द्रता, वर्षा, सौर प्रकाश, बादल तथा वायु, इन सबको क्या कहते हैं? मौसम कहते हैं। ठीक है, जैसे कि आप मौसम की जानकारी लेते हैं तो अपने जगह की लेते होंगे कि आप जिस ज़िले में रहते हैं उस ज़िले में आज का, आज एक दिन का, आज समय का क्या तापमान है। तो ये सब चीज़ें बताई जाती हैं एक नियत स्थान में और एक कुछ समय के लिए, जैसे कि एक दिन का आप देख सकते हैं। लेकिन जो जलवायु होती है वो क्या है? इसमें किसी क्षेत्र विशेष में, मतलब मान लीजिए आपके ज़िले में या फिर पूरे भारत देश की बात करें तो यहाँ पर ऋतु परिवर्तन वायुमंडलीय स्थिति लंबे समय तक, मतलब कि जैसे ऋतुएँ होती हैं ठंडी, गर्मी, बरसात, ये सब, तो कुछ महीनों जैसे शुरुआत के तीन महीने तक, जनवरी से लेके क्या मार्च तक, मई से लेके अगस्त तक, तो इस तरह से जो कुछ लंबे समय तक के लिए जो ऋतुओं का परिवर्तन और उन समय उस समय की वायुमंडलीय जो स्थिति होती है क्या होती है, जैसे उस समय ठंडी पड़ेगी और कुछ महीनों तक गर्मी होती है, तो ये एक लंबे समय के लिए कहा जा रहा है ना, तो इसी को हम कहते हैं जलवायु। और प्रदूषण के चलते जलवायु पर बहुत प्रभाव पड़ता है। कभी गर्मी पहले पड़ जाती है, कभी ठंडी पड़ती ही नहीं है, किसी समय बरसात होने लगती है तो किसी समय बरसात के समय में बरसात ही नहीं होती है। तो इस तरह से Climate चेंजेस जो हैं वो हो रहे हैं। ये सब आपके Atmospheric temperature के बढ़ने की वजह से होते हैं। तो आगे हम temperature की भी बात करेंगे, ठीक है। भूमंडलीय जलवायु क्या होता है? भूमंडलीय जलवायु भी जान लेना बहुत जरूरी है। जैसे विभिन्न क्षेत्रों में सौर विकिरण, जैसे कुछ क्षेत्र हो गए आपके, जैसे मान लीजिए भारत में सौर विकिरण के कारण क्या होता है, वायु एवं समुद्री जो लहरें होती हैं उनके द्वारा ताप ऊर्जा का स्थानांतरण होने की वजह से तापमान, वर्षा तथा आर्द्रता में बदलाव होता है, जिसे हम भूमंडलीय जलवायु जलवायु कहते हैं। सौर विकिरण का मतलब है कि सोलर रेडिएशन के कारण क्या होता है कि जो वायु होती हैं और इन समुद्री लहरें होती हैं, इनके द्वारा तापमान में स्थानांतरण होता है, जिसकी वजह से तापमान तथा वर्षा आदि तथा आर्द्रता में बदलाव होता है, ठीक है। तो ये भूमंडलीय जलवायु होती हैं। इसके बाद आता है माइक्रो Climate. ये माइक्रो Climate जो होता है ना, ये क्षेत्रीय Climate से थोड़ा अलग होता है। माइक्रो Climate मतलब सूक्ष्म जलवायु, ये स्थानीय स्तर या छोटे क्षेत्रों में पाई जाती हैं, ठीक है। मतलब एक कोई छोटा क्षेत्र होगा और यह जो है क्षेत्रीय जलवायु से भिन्न होती है। जैसे घने जंगलों की बात करें तो वहाँ पर वृक्ष बहुत होते हैं, तो उनकी पत्तियाँ जो होती हैं वो ज़मीन पर पड़ने वाले प्रकाश को बहुत कम कर देती हैं, जिसके कारण से क्या होता है, वायु के वहाँ का जो वायु होता है जंगल में, उनका तापमान जो होता है वो बहुत कम होता है, और इसी वजह से वन के अंदर जो तापमान होता है वो बहुत अनुकूल रहता है। मतलब बाहर दिन में अगर गर्मी रहती है तो वन में ठंडी रहेगी, और अगर रात में बहुत ठंडी पड़ रही है तो वन के अंदर क्या रहेगा, तापमान गर्मी का रहेगा, मतलब थोड़ा गर्म रहेगा। और जो ज़मीन होती है वहाँ की वो नम बनी होती है, इसी वजह से वहाँ पे बहुत सारे जीव जंतु निवास करते हैं, ठीक है। आती है बात temperature की, तो तापमान की बात करेंगे एटमॉस्फेरिक का। तो सबसे पहले तापमान होता क्या है उसको समझते हैं।
तापमान किसी पदार्थ के गर्म या ठंडा होने का परिमाण होता है, मतलब the measure of how hot और cold something is. The average energy of moving molecule molecule, the faster the molecule move to the higher the temperature and vice versa. इसके थ्री स्केल्स होते हैं। पहला होता है फॉरेनहाइट एंड दूसरा होता है सेल्सियस। पहला होता है फॉरेनहाइट, दूसरा सेल्सियस, तीसरा केल्विन। इन तीनों यूनिट्स को अगर हम समान देखें तो जो सेल्सियस होता है वो जीरो डिग्री जो होता है वो फ्रीजिंग वाटर होता है, मतलब वाटर को फ्रीजिंग लेवल पे लाना है तो जीरो डिग्री पे रखना पड़ेगा। बॉइलिंग वाटर मतलब सौ डिग्री सेल्सियस तक आपको गर्म करना पड़ेगा। फॉरेनहाइट जीरो डिग्री के बराबर बत्तीस डिग्री फॉरेनहाइट पे फ्रीजिंग वाटर होता है और 212 डिग्री फॉरेनहाइट पर बॉइलिंग वाटर होता है। अब यहाँ पे केल्विन की बात करें तो based on absolute zero kelvin का होता है दो सौ तिहत्तर के, के से इसको मेजर करते हैं। दो सौ तिहत्तर केल्विन जो होता है वो जीरो होता है एब्सोल्यूट, ठीक है। तो ये हमारी मेजरिंग यूनिट है, ठीक है। अब अगर हम temperature की बात करें, क्या सूर्यातप तथा तापमान, मतलब इंसोलेशन, किसका इंसोलेशन, इंसोलेशन जो होता है इसको हम कहते हैं सूर्यतप, ठीक है। और एक होता है temperature, इसको हम कहते हैं तापमान, ठीक है, इंसोलेशन एंड temperature. तो ये दोनों जो है अगर हम बात करें तो सूर्य पृथ्वी से कितना बड़ा है? तेरह लाख गुना बड़ा है। सूर्य पृथ्वी से कितना बड़ा है? तेरह लाख गुना बड़ा है। और इन दोनों के बीच की जो औसत दूरी है वो कितनी है? पंद्रह करोड़ किलोमीटर, ठीक है। सूर्य की किरणें इस दूरी को कितने समय में पूरा करती हैं? तो वो जो समय होता है तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से ये सब पूरा करती हैं दूरी को। जो किरणें हैं सूर्य की वो पृथ्वी तक तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की दर से पूरा करती हैं। अगर हम सूर्य की सतह की बात करें तो ये जो सतह है क्रोड मतलब कोरोना, इसकी सतह पर हाइड्रोजन के परमाणु निरंतर न्यूक्लियर फ्यूजन के द्वारा हीलियम के परमाणु में बदलते रहते हैं, ठीक है। और जो हीलियम का परमाणु है ये बहुत अधिक मात्रा में तब ऊर्जा मुक्त करता है और ये ऊर्जा जो है सूर्य के जो बाहरी सतह है उसके तापमान, बाहरी सतह मतलब फोटोस्फीयर, उसके तापमान को बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है। 6000 डिग्री सेंटीग्रेड कम से कम तापमान होता है।
यहाँ पर दिया है ना छः हज़ार के, मतलब पाँच हज़ार सात सौ सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड और दस हज़ार तीन सौ चालीस डिग्री फ़ारेनहाइट और छः हज़ार केल्विन, ठीक है। और पृथ्वी का दो सौ अट्ठासी केल्विन temperature, लगभग पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड के करीब, ठीक है। कहाँ पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड और कहाँ पाँच हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड, पाँच या छः हज़ार। ये इतनी अधिक ऊर्जा जो होती है रेडिएंट एनर्जी, मतलब कि विकिरण ऊर्जा के रूप में पृथ्वी पर आती है और इसी के बारे में अब आगे देखते हैं। सूर्य लगातार अपनी ऊष्मा का विकिरण जो होता है, रेडिएशन जो है वो करता रहता है और इसे ही कहते हैं क्या, सौर विकिरण, अर्थात क्या, सोलर रेडिएशन। सोलर रेडिएशन इसी को कहा जाता है, ठीक है। और सोलर सोलर रेडिएशन जो है इसी की वजह से पृथ्वी पर जीवन संभव है। अब हम बात करते हैं पृथ्वी की। पृथ्वी इस सौर विकिरण का zero point zero point zero zero five percent ही रोक पाती है। मतलब जो सौर विकिरण है, सोलर रेडिएशन जो है, वो पृथ्वी की जो बाहरी सतह है वो कितना रोक पाती है, zero point zero zero five percent, ठीक है। मतलब सौर विकिरण का दो अरबवां हिस्सा, सौर विकिरण जो होता है उसका दो अरबवां भाग जो होता है वही पृथ्वी रोक पाती है। तथा ये जो सौर विकिरण पृथ्वी पर पहुंचती है इसे सोलर इंसोलेशन कहते हैं। सोलर इंसोलेशन मतलब सूर्यातप, ठीक है, इंसोलेशन जो पहुंचती है उसको हम क्या कहते हैं, सोलर इंसोलेशन मतलब सूर्यातप, ठीक है। और पृथ्वी का धरातल इस विकिरण ऊर्जा, इस रेडिएंट एनर्जी को दो कैलोरी प्रति वर्ग सेंटीमीटर, किसमें, दो कैलोरी प्रति वर्ग सेंटीमीटर, या आप कह सकते हैं दो लैंजली की दर से प्राप्त करता है, ठीक है, दो लैंजली की दर से प्राप्त करता है। और इसी को हम क्या कहते हैं, सोलर कांस्टेंट, ठीक है, इसी को हम कहते हैं सोलर कांस्टेंट की मतलब सोलर इंसुलेशन की जो मात्रा है इसके तीन कारक होते हैं। पहला, जो धरातल है उस पर जो सूर्य की किरणें पड़ रही हैं उसका झुकाव किस तरह से है, जितना झुकाव रहेगा उस उतना ही वहाँ का temperature बढ़ेगा। अगर सीधी जो रेखा होती है वहाँ पर temperature ज़्यादा होता है, बल्कि जो पोलर रीजन होते हैं वहाँ पर temperature बहुत कम होता है, ठीक है, इसलिए वहाँ पर हमेशा बर्फ़ जमी रहती है। और दूसरा पॉइंट होता है दिन की लंबाई अथवा धूप की अवधि, कि सुबह सूर्योदय से लेकर शुरुआत सूर्यास्त तक जो है वो कितना समय तक धूप टिकी रहती है, इससे भी सूर्यातप की मात्रा का प्रभाव पड़ता है। और तीसरा पॉइंट है वायुमंडल की पारगम्यता। इसका मतलब है कि जो ये वायुमंडल है, अगर बात करें इसका तात्पर्य यह है कि प्रकाश की जो किरणें हैं वो वायुमंडल से होकर गुजर रही हैं, तो उसका जो प्रकीर्णन है, परावर्तन है तथा अवशोषण है वो हो रहा है। मतलब कुछ किरणें परावर्तित होकर वापस हो रही हैं और कुछ किरणें जो है उनका प्रकीर्णन हो रहा है और कुछ का अवशोषण हो रहा है जो कि नीचे जा रही हैं, ठीक है, पृथ्वी पर। अब यहाँ पर बात आती है कि प्रकीर्णन जो होता है इससे ही, इसी वजह से ही आकाश का नीला रंग होता है तथा सूर्योदय तथा सूर्यास्त के समय क्या होता है, सूर्य की लालिमा जो होती है वो प्रकीर्णन का ही कारण होती है। अवशोषण, अवशोषण की बात करें अगर, तो जो अवशोषण होता है वह, इसका मतलब ये होता है ना, इस क्रिया में मुख्यतः जलवाष्प तथा जो ओजोन गैसें होती हैं, सूर्य की सतह पर जलवाष्प तथा ओजोन गैसें होती हैं, तो जो ओजोन गैस होती हैं उसकी जो परत होती है वो सूर्य की पराबैंगनी किरणों का अवशोषण करती है, मतलब रेडिएशंस को अवशोषित करती है। और जो पोल्यूशन है उसकी वजह से ये प्रभाव ओजोन जो लेयर है उस पर पड़ रहा है, ओजोन लेयर का क्षरण हो रहा है, ओजोन लेयर, लेयर में छिद्र होता जा रहा है। इसी वजह से पराबैंगनी किरणों को यह कम रोक पा रही है, जिसकी वजह से पृथ्वी पर कैंसर जैसे रोग ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। तो ये ओजोन लेयर जो है ये सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है तथा इसी वजह से तथा इसी वजह से temperature भी इंक्रीज हो रहा है धीरे धीरे। अब अगर हम तापमान में जो विषमता के कारण हैं उनकी बात करते हैं करते हैं तो तापमान की विषमता का मतलब होता है कि पृथ्वी पर तापमान कई कई जगह कई कई प्रकार से होता है। पोलर रीजन में तापमान बहुत ही कम होता है तो कहीं कहीं तापमान बहुत ज़्यादा होता है। तो तापमान में विषमता का जो कारण है उसमें से पहला कारण है लैटिट्यूड अफेक्ट्स Climate, मतलब आक्षांशीय जो वितरण होता है, ये लैटिट्यूड का मतलब होता है आक्षांश, तो आक्षांशीय वितरण भी Climate को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है, ठीक है। जो उष्णकटिबंधीय प्रदेश हैं वहाँ पर सूर्य तप की वार्षिक मात्रा सबसे अधिक होती है, एवं जो ध्रुव होते हैं मतलब पोलर रीजन जो होते हैं, पोलर जोन जो है, वहाँ पर इसकी मात्रा कम होती है। अगर हम कहें कि उष्णकटिबंधीय प्रदेश कौन है, तो उष्णकटिबंधीय प्रदेश यहाँ से यहाँ तक आएंगे और ये ध्रुवीय प्रदेश हैं, ठीक है। ध्रुवीय प्रदेश प्रदेश में सूर्य का तप बहुत कम होता है, मतलब रेडिएशन बहुत कम है, लेकिन यहाँ पर रेडिएशन अब बढ़ रहा है, पोल्यूशन की वजह से रेडिएशन बढ़ रहा है, जिसकी वजह से पोलर रीजन जो है वहाँ की बर्फ़ मेल्ट हो रही है, पिघल रही हैं, ठीक है। अब बर्फ़ पिघलेंगी तो जल का स्तर बढ़ेगा और ये जो क्लाइमेट चेंजेस जो हैं इसी वजह से हो रहे हैं, ठीक है। अब आती है सेकंड, सेकंड बात करेंगे तो ऊंचाई। ऊंचाई जिस जिस यहाँ पर ये होता है ना कि ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में गिरावट आती है। जैसे जैसे आप ऊंचाई की ओर बढ़ेंगे तापमान में क्या होगा, गिरावट आएगी। क्षोभ मंडल में मतलब ट्रोपोस्फीयर में प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर, एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान घटता है। प्रति किलोमीटर पर 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड की गिरावट आती है। अगर आप ऊपर की तरफ बढ़ेंगे तो धीरे धीरे करके क्या होगा, तापमान कम होता जाएगा। ऐसा क्यों होता है? इसका कारण निचले क्षेत्रों में ऊष्मा का अवशोषण अधिक होता है, इसीलिए जो नीचे का क्षेत्र है जीरो मीटर सी लेवल्स, यहाँ पर temperature ज़्यादा होता है क्योंकि ये गर्मी को बहुत ज़्यादा अवशोषित कर लेते हैं। बल जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ेंगे यहाँ पर हीट का मतलब कि रेडिएशन का अवशोषण कम होता है, इसलिए यहाँ पर temperature घटता जाता है, ठीक है। अब आता है तीसरा पॉइंट, स्थल तथा जल का प्रभाव, मतलब effect of land and water. तो अगर हम लैंड एंड वाटर की बात करें तो जल देर से गर्म होता है और देर से ठंडा भी होता है, जबकि स्थल पर यह प्रक्रिया तेज होती है, इसलिए महासागर की अपेक्षा स्थल खंडों पर ज़्यादा ताप होता है। जो यहाँ पर सी लेवल है, यहाँ की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मोर इवेपोरेशन होते हैं और यहाँ पर लो मतलब पानी बहुत जल्दी गर्म नहीं होता, इसको गर्म होने में थोड़ा समय लगता है। लेकिन जो मिट्टी होती है, जो स्थल होता है, ये बहुत जल्दी हीट को ज़्यादा मात्रा में अवशोषित करता है। तो इसलिए यहाँ पर temperature क्या होता है, जल के मुकाबले स्थल क्या होता है, ज़्यादा गर्म होता है। अगर हम स्थल की बात करें तो जल की अपेक्षाकृत स्थल अधिक गर्म होगा, जबकि जल थोड़ा कम गर्म होता है और इसी वजह से जल में ज़्यादा जीव पाए जाते हैं। बहुत अधिक प्रजातियां जल में ही पाई जाती हैं। तो अगर कहा जाए तो अपनी पृथ्वी पर जो 90 परसेंट प्रजातियां हैं जीवों की, वो महासागरों में ही हैं, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट पॉइंट है चौथा, ओशियन स्ट्रीम मतलब समुद्री धाराएं। जो समुद्री धारा होती है वो भी तापमान की विषमता का कारण है। तो समुद्री धाराएं हैं वो गर्म धाराएं होती हैं और ठंड धाराएं भी होती हैं। तो गर्म धाराएं उत्तरी अटलांटिक प्रवाह में गल्फ स्ट्रीम के नाम से जानी जाती हैं और ठंडी धाराएं दक्षिणी अफ्रीका के पश्चिमी तट की ओर बहती हैं। तो अगर हम बात करें इसी प्रकार से, जैसे एक एग्जांपल आप लेंगे बम्बई शहर की, महाराष्ट्र में, तो ये जो शहर सी के किनारे हैं, यहाँ पर ठंडी बिल्कुल नहीं होती है, क्योंकि यहाँ पर जो गर्म धाराएँ हैं वो इसके तटीय जो क्षेत्र हैं उनको गर्म बनाए रखती हैं। इसी वजह से यहाँ पर ठंडियों में भी ठंड बहुत ज़्यादा नहीं पड़ती है, मतलब एक प्रकार से नॉर्मल रहती है temperature. अगर हम लास्ट एंड पॉइंट की बात करें तो रेडिएशन, रेडिएशन को जानना बहुत ज़रूरी है। रेडिएशन एक मात्र कारण है जो कि तापमान में बहुत ज़्यादा ज़्यादा बढ़ोतरी लाता है। तो रेडिएशन को हम विकिरण कहते हैं। रेडिएशन को आप इस चीज़ से समझ सकते हैं, जैसे आप गर्म दूध या फिर जो पानी है उसको कुछ देर तक अगर ऐसे ही खुला छोड़ दें तो वो क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है। ठीक है, थोड़ी देर में ठंडा हो जाएगा, क्योंकि उनमें से थोड़ी देर बाद जो गर्म तरंग होती हैं, मतलब वो गर्म तरंगें जो होती हैं वो ऊपर की तरफ उठ जाती हैं। तो जब वो निकलेंगी तो क्या होगा, चाहे वो दूध हो चाहे पानी हो, ठंडा हो जाएगा। इसी तरह अगर हम बात करें गर्म पृथ्वी से, तो गर्म पृथ्वी से ताप जो होता है, उसका जो temperature तापमान होता है वो विकिरण द्वारा क्या होता है, वायुमंडल में चला जाता है। अगर वायुमंडल में, जैसे कि वायुमंडल में यहाँ से गर्मी विकिरण के द्वारा वायुमंडल में जा रही है, तो वायुमंडल में अगर पोल्यूशन ज़्यादा है, धूल के कण हैं, तो यह क्या होगा, निचले सतह में ही अवशोषित हो जाएगा पूरा temperature. ठीक है, क्योंकि वहाँ पे पोल्यूशन है तो वहाँ का वातावरण क्या होगा, बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। अन्यथा यह धरातल से भी ऊपर चला जाता है, मतलब जो नीचे निचले स्तर होते हैं, अगर वहाँ पर मौसम साफ है तो क्या होगा कि ऊपर चला जाएगा ये temperature, ये विकिरण जो है। इसी तरह से अगर गर्म मरुस्थल में देखें तो वहाँ पर स्वच्छ रहता है आकाश, इसलिए विकिरण से प्राप्त जो ताप होता है, ऊष्मा होती है, वो बहुत ऊपर चली जाती है और रात बहुत ठंडी प्रतीत होती है। जबकि अन्य क्षेत्रों में जहाँ बादल रहते हैं वहाँ पे क्या होगा कि ताप निचले सतह में ही रह जाएगा और गर्मी बहुत ज़्यादा होगी। तो इसी वजह से जो गर्म और ठंड मौसम है ये होता है। ठीक है, गर्मियों के महीने में सूर्य जो है वो पृथ्वी के ज़्यादा करीब होता है तथा ठंडियों के महीनों में सूर्य से पृथ्वी की दूरी जो है वो थोड़ा ज़्यादा होती है। इसी वजह से थोड़ा temperature इंक्रीजमेंट होता है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि नेक्स्ट वीडियो में कवर होंगी। वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाती है, इसलिए इस वीडियो को यहीं पर रोकते हैं और आगे इसी टॉपिक पे temperature को और अच्छे से डिस्कस करेंगे। उसके बाद आगे के टॉपिक को कवर किया जाएगा। ठीक है, धन्यवाद।